स्वादिष्ट भोजन। बहुत पहले एक गाँव में श्याम और मीना नाम के पति पत्नी रहते थे। पति कोई काम नहीं करता था और पत्नी के पकाए व्यंजन में कमी निकालता रहता था। श्याम,
छी छी, ये क्या? ये आलू की सब्ज़ी है? इसमें नमक ही नहीं है और ये दाल बिल्कुल नहीं गली, बहुत बेकार है। ऐसे पकाओगे तो कौन खाएगा?
एक दिन मीना अपनी सहेली जूही से मिली और उससे अपने पति के बारे में बताया। इतने में श्याम वहाँ आया। तब जूही,
भाई साहब, मीना कह रही थी आप भोजन के स्वाद के बारे में काफी ज्ञान रखते हैं। आप जानते हो मैं रसोइये का काम करती हूँ। अगर आपको ऐतराज ना हो तो कल चौधरी जी के घर पर दावत है। सौ लोगों के लिए खाना बनाना है। दावत में अगर कमी रही तो चौधरी जी नाराज हो जाएँगे। अगर आप पास रहकर स्वाद का ख्याल रखें तो बहुत है। सौ रुपये दूँगी, ठीक है?
अगले दिन चौधरी जी के घर में सब खाना बना रहे थे। श्याम भी वहाँ अपनी बड़ाई दिखा रहा था।
देखो देखो, वो जल रहा है। सुनो, इसमें नमक कम है। अरे, वहाँ आँच बढ़ाओ।
कहकर हुक्म चलाने लगा। बाद में जूही आई और
भाई साहब, चौधरी जी ने भोजन की खूब प्रशंसा की है। ये लीजिए आपके पैसे। परसों खान साहब के घर में दावत है। वो कह रहे थे बिरयानी बढ़िया होनी चाहिए। आप आओगे?
श्याम,
क्यों नहीं? ज़रूर आऊँगा। बिरयानी कैसे बनाते हैं, मैं अच्छी तरह जानता हूँ।
अगले दिन खान साहब के घर में जूही
भाई साहब, सभी ने बिरयानी की खूब प्रशंसा की है। ये लीजिए आपके पैसे।
कहकर उसे पैसे दे दिए। इस तरह कुछ दिन यूँ ही बीत गए। एक दिन जूही
अगर आप बुरा ना मानो तो एक बात कहूँ, आजकल सब कह रहे हैं कि हमारा खाना स्वादिष्ट नहीं रहा। आप अगर थोड़ा और ध्यान दें तो बेहतर होगा, वरना आप कोई और प्रबंध कर लें।
ये सुनकर श्याम को बहुत गुस्सा आया।
क्या बकवास कर रही हो? कौन कहता है कि खाना स्वादिष्ट नहीं है? तुम जानबूझकर ऐसे कह रही हो। वैसे भी मुझे तुम्हारे साथ काम नहीं करना है। मैं खुद ये काम कर सकता हूँ। चलता हूँ।
कहते हुए गुस्से में श्याम वहाँ से चला गया। उसके बाद श्याम ने खुद रसोई का काम शुरू किया और दावतों में खाना बनाने लगा। इस तरह उसने खूब पैसे और नाम कमाए। एक दिन मीना जूही से मिली और
जूही, धन्यवाद, तुमने इनको सही रास्ता दिखाया।
जूही,
अपनी सहेली की मदद करना मेरा फर्ज है। सच बात तो ये है कि हमारे रसोइयों ने भाई साहब के कहे अनुसार खाना नहीं बनाया। वो तो जैसे पहले करते थे वैसे ही कर रहे थे, पर यूँ जताया जैसे उनके कहने पर सब कुछ हो रहा हो। उससे उनका आत्मविश्वास बढ़ा। खाने की बुराई की तो उनके अभिमान को ठेस पहुँची। नतीजा ये हुआ कि वो खुद खाना पकाने लग गए। इससे मेरे धंधे को नुकसान तो जरूर हुआ, पर तुम्हारी खुशी से बढ़कर कुछ नहीं, क्योंकि तुम मेरी सहेली हो, मेरे लिए महत्वपूर्ण हो।
तो बच्चों, हर व्यक्ति में कोई ना कोई हुनर होता है, उसको प्रोत्साहित करना ही बहुत जरूरी है। ऐसा करने पर वो विजयी हो सकता है। कैसी लगी ये कहानी?
लालची व्यापारी। रायपुर नाम के गाँव में रंजीत नाम का एक युवक रहता था। पढ़ा लिखा होने के बावजूद नौकरी ना मिलने के कारण व्यापार करने के इरादे से कुछ पैसे लेकर वो गाँव से निकला। जब वो जा ही रहा था, सामने एक व्यक्ति आया। वो व्यक्ति, साहब, मेरा नाम दिनेश है। कुछ लोगों ने मुझे ठगा और मुझे व्यापार में नुकसान पहुंचाया। अगर कोई काम हो तो मुझे दें। रंजीत, व्यापार करते थे? क्या व्यापार? मैं भी व्यापार करने ही निकला हूँ। दिनेश, मैं ढाबा चलाता था, मुझे रोटी और पराठे बनाना आता है। रंजीत, तो फिर चलो ढाबा खोलते हैं, जो लाभ होगा उसमें तुम्हें दस प्रतिशत दूँगा, ठीक है? दिनेश मान गया और दोनों वहाँ से चल पड़े। उन दोनों ने एक जगह ढाबा खोला। दिनेश रोटी सब्जी बनाता था, रंजीत लोगों को परोसता था। इस तरह कुछ दिन बीत गए। एक दिन दिनेश, मैं इतनी मेहनत से काम करता हूँ और ये मुझे सिर्फ दस प्रतिशत दे रहा है। मेरी रोटियां नर्म और स्वादिष्ट हैं, इसीलिए तो लोग यहाँ आ रहे हैं। दिनेश रंजीत से, इतने दिन हो गए, अब भी दस प्रतिशत? केवल लागत आपका और आप नब्बे प्रतिशत लोगे। मुझे पचास प्रतिशत चाहिए, वरना मैं नहीं रहूँगा। रंजीत, देखो दिनेश, तुम बेकार थे, मैंने तुम्हें काम दिया है, लालच करना ठीक नहीं है। तुम जितनी मेहनत कर रहे हो मैं भी उतनी ही मेहनत कर रहा हूँ। लागत के पैसे ऐसे ही नहीं आते। अगर तुम्हें पसंद नहीं है तो तुम जा सकते हो, तुम्हारी धमकी से मैं नहीं डरने वाला। उसके बाद दिनेश पास ही एक और ढाबा खोला। नया ढाबा था, लोग वहां का स्वाद देखने जाने लगे, लेकिन दिनेश मुश्किल में पड़ गया। उससे लोगों को वक्त पर रोटी नहीं दे पा रहा था। अरे रुको रुको, रोटी ला रहा हूं भाई, थोड़ा सब्र करो, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। एक रोटी के लिए इतनी देर, जल्दी लाओ। इतनी देर से बैठा हूँ, रोटी है पर सब्जी कहाँ है? सब्जी लाओ जल्दी। इस तरह लोग नाराज होकर फिर से रंजीत के ढाबे में जाने लगे। ये देख दिनेश बहुत दुखी हुआ। रंजीत को भी लोगों को परोसने में दिक्कत हो रहा था। शांत हो जाएं, शांत हो जाएं, सबको रोटी परोसूंगा, सब्र करें, सब्र करें, अभी देता हूं। एक दिन रंजीत, दिनेश अकेले ढाबा चलाना मुश्किल हो रहा है, तुमने जो पचास प्रतिशत मांगा मैं देने के लिए तैयार हूँ, वापस आ जाओ। दिनेश, साहब मैंने गलती की है, मैं समझा सिर्फ रोटी बनाना ही काफी है, लेकिन उसे परोसना भी एक कला है। अब समझा, मुझे आपकी मेहनत दिखाई दी, मैं अपनी लालच के लिए शर्मिंदा हूँ, मुझे पचास प्रतिशत नहीं चाहिए, आप जो ठीक समझें दें। इस तरह दोनों मिलकर काम करने लगे। तो बच्चों, लालच ठीक नहीं है, उससे हमेशा नुकसान ही होता है। क्या कहते हो?